अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए अपना प्यार लगा तो थैंक्स एक ओंकार सतनाम करता पुर्ख निर्भव निर्वेर अकाल मुर्त अजूनी सेभं गुर्परसाद जप गुर्परसाद जप आद सच जुगाद सच आद सच जुगाद सच है भी सच नानक हो सी भी सच नानक हो सी भी सच अंभरसि कुप नानक हो सीकत करता है 2020 खब गूखिए बसके साथ उन मैंकर शर्णी करूशmenडा नहां टेस्टे लुड़ा सक्षा फर में हो धरें के लिए सकने मैं अजयों को अगा है पर भाम को मैंने कुछशवर हो चाल आड़ पिरुशार कर भाम है कि लद देए आ एक लागा है नहां थाना है अंगमिन दाने को चैसाल से मुगल सल्टनत इस सूर में बंदा सिंग बहादूर का कुछ ना बिगार सके तुछ ने दुनिया की सबसे ठाकतवर सल्टनत की नाक के नीचे अपने गुरू के सपनों का पंजाब बसाया जालिमों का नाश कर जुल्मों से मुक्त पहला खालसा राज इस्तापित किया लाहौर से फिर निकला मानवता के इतिहास का सबसे करूर जिलूस बंदा सिंग को जलील करने के लिए उसे शाही पोशाक पहनाई गई और उसके तीन साल के मासूम बेटे को गैदी बना साथ सो चालिस सिंगों के साथ दिल्ली ले जाया गया दे शिवा बर्मो यह है शुब कर मनते कब हूँ न तरो ते शिवा बर्मो यह है शुब कर मनते कब हूँ न तरो ते शिवा बर्मो यह है शुब कर मनते कब हूँ न तरो न तरो अरसों जब जाए लरो निस्चय कर अपनी जीत करो ते शिवा बर्मो यह है शुब कर मनते कब हूँ न तरो न तरो अरसों जब जाए लरो निस्चय कर अपनी जीत करो इसी बुलंद हांसली की शान में हमारे महान देश का राष्टगान लिखने वाले महाकवी रविंद नार्ट तैगोर ने एक कविता लिखी बंदी बीर आखिर बंदा मुगल फौद के हाथ आ गया शेहर की तरहे उसको पिंजरे में डाल दिल्ली लाया गया जेह शिवा बर्मो यह है शुब कर मनते कब हूँ न तरो न तरो अरसों जब जाए लरो निस्चय कर अपनी जीत करो पुले इसो निहार साथ स्रियाकार शेहनशाहे हिंदोस्तान ज्यादातर सिंगों को हमने पंजाब में ठिकाने लगा दिया है और बचे खुचों की अगल ठिकाने लगाने यहा दिल्ली ले आए हैं जो हमारा मजब कबूल करे उसे रिहा करो और जो ना करे उसे फारण अलविदा करो आखरी बार पूछ रहा हूं अगर कोई हमारा मजब कबूल करता है उसको बख्ष दिया जाएगा उसे पाहियो लाओ एक को उजलात पहले मैं उजलात पहले मुझे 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 दे उसको पकड़ो हर कैदी सिंग सबसे पहले शहीद होने के लिए उतावला था रोज जरते सूरज के साथ सौ सिंग कत्र कर दिये जाते हैं साथ दिनों में साथ सौ सिंग शहीदी पा गए साथ सौ सिखों को उनके साथियों के सामने ही कतल के लिए ले जाया गया जनाब फिर भी उनका फैसला नहीं बतला हर कतल के बाद हमारी उमिदें घटी गई और उनके इरादे मजबूत होते तीन महीने कैद में सडने के बाद भी ना तो कोई सिंग और ना ही बंदा अपना मजभ छोड़ने को तैयार है सरकलम कर दो डर तो नहीं लग रहा पुतर डर वो के होता है हां तुझे कैसे पता वो तो सिंगों में होता ही नहीं हां जैसे बाबा फते सिंग ने भी नहीं था उनसे सीख लिया कि धरम के लिए अटल कैसे रहना है हां चल हुकम हुआ तो अपने बच्चे का खुद कतल करेगा काजी ने बंदा सिंग के बेटे को जलादों के हवाले कर दिया बंदा ने उसकी लाई दस्तार को चुम और उसके कान में कहा वाई गुरुजी की फते बेटे के छेहरे की तरफ देखा और निर्भय होने के लिए कहा बेटे ने भी वाई गुरुजी की फते गरज़कर जवाब दिया मैं निर्भय हूँ उसने कहा बेटा वाय गुरुजी की फत्य उचारते हुए जमीन पर गिल पाँ सत श्री अकाल बंदा सेंग तेरी शांत आंके मुझे डरा रही है ये मेरे अंदर खुस्ती जा रही है इन आंकों को फोड़ मैं तुस्य अंधेरे में धकेल तूँगा तेरे टुकडे टुकडे करूँगा रुक क्यों गए मेरी आंखों को तो फोड़ दो गए लाखों और जो तुम्हें तुम्हारे पापों की याद दिलाएंगी उन्हें कैसे फोड़ोगे बंदा सिंग वहादूर के जिस्म को जम्बूरों से नोचा गया बोटी बोटी कर दिया गया मुगलों की ये दरिंदगी भी बंदा सिंग को आखरी सांस तक उसके उस खालसा पंथ से टस से मस नहीं कर सके खालसा पंथ जिसकी नीव खुद गुरु गोबिन सिंग ने सालों पहले अनन्दपुर में रखी थी अनन्दपुर जहां गुरु साहब के चारों साहबजादों के मधूर सुर फिजाओं में गुंज थे और सारा बातावरन सुख स्ने और शांती से भर जाता था अनन्दपुर साहब की रौनकों को किसी की नजर लग गई धोके से वजीर खान ने गुरु साहब से अनन्दपुर का किला खाली करवा दिया और सरसा नदी पर आकर उनका सारा परिवार बिखर गई चालिस सिंगों और दो बड़े बेटों के साथ गुरू साहब ने चमकौर की गड़ी में डेरा लगाया दस लाकी फौज लेकर वजीर खान ने हमला बोल दिया दुश्मन के साथ लड़ते हुए पहले बाबा अजीद सिंग शहीद हुए फिर बाबा जुजहार सिंग ने गुरू पिता से आशीर वाद ले जंग में वीरगती प्राप्त की गंगू के लालच ने माता गुजरी जी और चोटे साहबजादों को वजीर खान के खुनी पंजों में सौप दिया जिसने काजी के साथ मिलकर चोटे साहबजादों को दिवार में जिन्दा चिन्ने का फत्वा जारी करवा दिया दिवार ने बच्चों की बहादुरी को सराम किया और उनके कदमों में गिर पड़े वजीर खान के इशारे पर जल्लादों ने बच्चों के सिर कलम कर दिये गुरू साहब ने इस तरह सरबंस वार के मानवता की खातिर अपना फर्ज निभाया 1708 सरहंद तीन साल बीद गये थे जिस जगह पर छोटे साहबजादों को दिवार में चिन कर शहीद किया गया था उस दिवार को वजीर खान ने तूटा हुआ इसने छोड़ दिया था ताकि वो भायानक दृष्ष लोगों को उसकी दहशत की याद दिलाता रहे पर उसके विप्रीत लोग वहां आकर साहबजादों की स्मिलती को परणाम करते कईयों को तो वहां वाहे गुरू की आवाजें भी सुनाई देती और तो और कोई शरधालू हर महीने उनकी शहीदी के दिन वहां जोड़ जला जाता कौन जला जाता पता नहीं चलता था आज भी इस महीने की वही तारीख है वजीर खान की दह्शत के सामने वो कौन सा सिर्था जो जुकने के लिए तैयार नहीं था रजिया बीटी जल्दी कर कमरुदीन ये जोट किसे ने जलाई पता नहीं जनाब मैं तो नमाज पढ़ने गया था ओए मोहतरमा इधर आओ यों कमरुदीन ये वरत अभी यहां आई थी जनाब बेशक बुड़ाबे में मेरी नजर कमजूर हो गई है पर अच्छे बुरे की पैचान है इसे मैंने पहले यहां कभी नहीं देखा ये जोट तूने जलाई है जोट तो साहिबजादे अपने बल की तरह तुझे भी कालकोट्री में बंद कर दिया जाएगा जल भागयां से कमरुदीन जी जनाब लोगों को तो हम कैद कर लेंगे पर उन आवाजों को कैसे कैद करेंगे जो इस दिवार से आती है इसलिए इस लड़की के दिये को जलाने के थोड़ी देर बाद मैं दिये क कई बार यहां से गुजरता हूं तो मुझे वहे गुरु वहे गुरु की आवादे सुनाई देती हैं सुना जनाब जनाब ये सब अफवाहे हैं कौन से वहे गुरु की आवाद और कहा से आएगी वैसे अब सिखों के पास बचाई कोन है गोबिंद के बड़े बेटों को तो चमकौर के लड़ाई में मरवा दिया और छोटों को सरहंद में मार दिया हिंदू और सिखों को आपने ऐसे भयानक तारे दिखाए कि सारे डर के मारे सहमकर घर में बैठ गए हैं और बात्षा की आँखों में धूल जोंखने के लिए आपने दरबार में दो सिख आली सिंग और माली सिंग को दीवान की बदवी दे दी है तो बता दीजिए वो कौन सी परेशानी है जो आपको अपनी ही उंगलियों के पटाके बजाने के लिए मचबूर कर रही है गोबिंद सिखों का गुरू जो हमेशा मेरी मार से बश्टा रहा मैंने उसके बच्चों तक को मरवा दिया फिर भी उसने आकर मेरी चौकट पर सर नहीं जुकाया मैं चाहे सारे सिखों को क्यों ना खत्म कर दूँ जब तक उनका गुरू जिन्दा है मेरी समस्या जैसी की तैसी बनी रहेगी खान साथ ये दोनों आपकी समस्या का हल करके दिखाएंगे जिसका सर कलम हमारी तलवार ना कर सकी क्या तुम उसका शिकार करोगे जी हाँ हमारे वार से मरेगा गोबिंद और सदमे से मरेगी पूरी सिख कौम तुमारे जवाब ने तो मेरी उमीदों के बंदर वाजे खोल दिये सुचनन इनकी जोलियां सोगातों से भर दो जी बादशा गुरू को दक्षिन की तरफ ले गया है उत्तर की तरफ ना आ पाए और अगर कहीं जाए तो सीधा उपर जाए जाओ गुरू की हत्या खान साब अपनी सोच के बारे में तुबारा सोच ले ना कोई बुरी बात नहीं उस गुरू की मौत में ही मेरी जिंदगी है इससे पहले कोई और मुसीबत मेरी तरफ आए महांच जी महांच जी महांच जी कोई अपने डेरे पर आया है आते ही उसने तो मटकी मर्यादा मिट्टी में मिला दी बकरे काटे और अपने परसाद बनाने वाले चुले पर मास पकने रख दिया और खुद वो आपके पलंग पर पसर कर बैडिया कौन है जिसने इतनी हिम्मत की बाबाजी सबक सिखाओ उसे वहां बैठे ही पलंग समेथ धर्ती पर उल्टा कर मारो फिर जाकर पूछना जाकर पूछना नहीं अपनी शक्तियों को भेज कर पलंग समेथ उसको यहीं बुलाऊंगा अभी इसी वक्त तुम्हारे सामने अधितू अधोदास अंकार के अंधगार से निकल सच्चाय की रोश्नी में आँ तुमने कुछ सुना नहीं महनतीजी आपने तो कुछ भी निकाँ भी निकाँ मादोदास परमात्मा की आवाज सिर्फ आत्मा सुन सकती है और आत्मा की आवाज सिर्फ परमात्मा येवल मंत्र तुनी जमाने से शांती नहीं मिलती जित को शांत रखना भी जरूरी है तू भटक चुका है मादोदास आज पहली बार तेरे सभी तंत्रमंत बेअसर साबित हुए है तेरे डेरे पहुचने वाला शक्स कोई मामूली इंसान नहीं है काफी नाराज लगता है तू हमारे से तू यही सूच रहा है न कि इन्होंने तेरे डेरे की पवित्रता भंकर दी माफ करना महराज मेरे पवित्र स्थान पर निर्दोश जीवों की हत्या हुई है उनके खून से आश्रम की मिट्टी लाल है अब मैं यहां ध्यान नहीं लगा सकता गुरूस साहब ने कहा यही तो मैं तुम से जानना चाहता हूँ के बाहर जब बुगल सैंक्रों निर्दोश बेकसूर इंसानों को बक्रों की तरह हलाल कर रहे हैं वो कौन सा ऐसा मंत्र है जो सरे आम हो रहे अत्याचार की तरफ तुम्हारा ध्यान नहीं जाने देता राजोरी के रहने वाले हो तुम्, तवी, सतलूज, ब्यास, रावी, जबुना, गंगा, नर्मदा इन नज्यों को पार कर गुदावरी के पास आडेरा लगाया है मेरी मानों एक बार फिर से सफर शुरू करो रास्ते में तुम्हें गरीब मेहनतकश रोते हुए किसान मिलेंगे उनके आंसूर पोचना, उनकी मुस्कुराहट के पीछे बैठा परमात्मा तुम्हारा इंतजार कर रहा है अंतरियामी, आप कौन है? गुरू साहब ने कहा, वो ही जिनको तुम जानते हो ऐसे नहीं मादो, मन की आँकें खोल आप तो साक्षात गुरू गुबिन सिंग जी हो हाँ मादोदास, जैसे ही गुरू साहब को दादू दुआरे के महंत जैतराम से तेरे बारे में पता चला, सीधा तेरे डेरे चले आए मेरा सा भाग्य गुरू साहब ने कहा, अपना भाग्य और जगा तुम करमवीर हो, जिस करम के लिए इस धर्ती पे आये हो उसकी कमान संभालो, तुम्हारा स्वभाव तो शिकारियों जैसा है जल्म के सतायक हुए वो लोग उतने ही मासूम और बेकसूर हैं जितने तुम्हारे तीर से मरते हुए हिर्णी के वो दो बच्चे जो पैदा होते ही तुम्हारे सामने दम तोड़े जिनको तुम तडब तडब कर मरता हुआ देख न सके और शिकार खेलना बंद कर दिया तीर भी तोड़े थे और कमान भी फेंगे थे उस पीड़ा की तडब ने तुम्हें लक्षमन देव से मादोदास बना दिया अंतर्यामी मैं गुरु साहब ने कहा हां हां तुम कौन जी मैं आपका बंदा वो कौन से बापी है जो बेकसूर लोगों का खून बहाते हैं कैसे सजा देगा उन लोगों को तंतर मंतर से उनके पलंग उल्टे करके तंतर मंतर वाले मादोदास की मौत तो आपके दर्शन करते ही हो गई थी बाजावाले साहियां अब आपके सामने आपका बंदा है अब आप अपने इस बंदे को ऐसा सिंग बनाओ जिसकी तलवार किसी बेगुना पे उठे ना और किसी पापी को बख्षे ना गुरू साहब ने कहा बस तुम्हें बंदा ऐसा बाहदूर सिपाही बनाएंगे जो इंसानियत के दुश्मनों को लोहे के चने चबवाएगा अब तुम्हें हम गरीबों मजलूमों का सहाई खालसा बनाएंगे नांदेड में गुरू जी ने अपना डेरा गोदावरी नदी की किनारे लगाया वहां का वातावरन बड़ा ही मनोहारी था हिरनों का जुन्ड चुपचाप आकोने में बैठ जाता और मोर भी नाचना पूल शान्त होकर बैठ जाते इस तरह के वातावरन में आकर माधोदास और उसके साथ ही धन्य हो गए युद्ध के मैदान में घोड़े हमारे शरीर का हिस्सा होते हैं इसलिए तुम्हारे और घोड़े के दर्म्यान सही तालमेल होना बहुत जरूरी है थोड़ा वक्त लगेगा माधोदास सबसे पहले ये सीखना है कि अपना बचाव कैसे किया जाए चलो अब तुम वार करो ना ऐसा करके तुम एक वार को रोक रहे हो और दूसरे वार को न्योता दे रहे हो जब तलवार तुम्हारे हाथ में हो तो नजर दुश्मन पर होनी चाहिए लाल रंग सिर्फ तुम्हारी तलवार की शान बढ़ाए तुष्मन की दलवार हमेशा बेरोनक रहे जंग हौसले से जीती जाती है पर असूलों के लिए लड़ी जाती है पंजाब के हालात बेहच जिंता जनक है इस वक्त सबसे ज़्यादा जरुवत है लोगों का साथ देने की जंग के असूलों को जान लेना अत्यंत जरूरी है इतने सालों बाद भी वह थोड़े अभ्यास के जरूरत है गुरू साहब ने समझाया लोगों को अगर जालिमों से बचाना है तो अपने आप को बचा के रखो नासमझी से आगे बढ़कर दुश्मन के हत्यारों की बेर चड़ना बेवकूफी है गुरू साहब ने बंदा सिंग को समझाया अगर आपकी मौत औरों के लिए प्रेड़ना नहीं बन सकती तो शहीद होने का कोई फाइदा नहीं है जो दूसरों को हिम्मत से मरने का हुनर सिखा दे यह जगा गुरू साहब ने कमाल की चुनी है कमाल जगा का नहीं है गुरू साहब का है जहां भी जाकर बैठ जाते हैं वही एक नया आननपुर बसा देते हैं सच कहती हूँ अगर माता सुंदरी जी, माता साहब को और भाई मनी सिंग जी यहां नांदेर आजाते तो उनका भी यहां से जाने को दिल नहीं करता मैंने सुना है कि गुरू साहब की देख रेक में अननपुर में जो रौनके थी वैसी रौनक की मिसाल कहीं नहीं है मैं गुरू साहब के बारे में सब कुछ जानना चाहता हूँ आप तो उनके साथ काफी सालों से है ना बताओ ना माधुदास दरबार सज़ते ही अनकिनत संगते आती जाती हर तरफ खुशी का माहौल था इन खुशियों को और भी चार चान पताय कब लगते कब भाई साहब जब गुरूजी के चारो साहबजादों को इलाके में हसते, खेलते देख लोगों के चैरे खेल जाते एक शहर है अनंदपुर रमनीक ने नजारे इस शहर दे गगंते जग देन चार तारे हसे अनंद पुरतो खुल के जिना लुटाए तारे अकोश तुए तर तीस जोन आए एप बार एप बार और वीजी तुग्षिजी टिख कर दो जथिदा जोरवर संह और जथिदार पते né ते बार में औरंग जेब और वजीर खान को पेश करो और वो भी बहुत कुसे वाले राजा पतिसिंग, राचा तो बड़ी गुसेवाला है कोई बात नहीं, कल हमारी बारी है दोशियों को पेश करो नहीं तो तुम दोनों को बर्खास कर दिया जाएगा रुको रुको, खालसा जी, रुको, खालसा जी, रुको ना सिंग जी, थोड़ी देर के लिए औरंग्जे बन जाओ आप वजीर खान बन जाओ ओ क्या कह रहे हो साइब जादे, मैं क्यो बनू औरंग्जेब ओना जी ना, वजीर खान तो हमारा दुश्मन है मैं दुश्मन कभी न बनू वो तो इतना नीच है, कि अगर कहीं हमें मिल जाए, तो हम तो उसे वहीं पकड़ लें सिंग जी सिंग जी वजीर कन बन जाओ ना, बन जाओ ना गंगु, गंगु, यहाओ, यहाओ आओ ना अच्छा ठीक है आपने अपने गाओं खेडी जाना है ना अगर आप हमारी बात मानोगे तो हम गुरु माता जी को कहकर आपको आट दिनों के चुट्टी दिला देंगे अगर यह बात है तो फिर ठीक है वजीर खान बन जाओ वजीर कान नहीं वजीर खान मैंने इसको पहले देखा था पहले आप दोनों भाई फैसला कर लो कि मैं वजीर खान हूं या औरंग जेब उसका वैसला हम करेंगे हमें पहले औरंगजेब की जरूरत है हां तो महराज औरंगजेब हाजिर है औरंगजेब आपको हम अपने गुरु दादा जी पर की जुल्म की सजा देना चाहते हैं पर हम निहत्थे पर वार नहीं करते इसलिए आपको हमारे साथ युद करना पड़ेगा अगर आप जीद गए तो सजा माफ और अगर हम जीद गए तो आपको हमारा मुल्क छोड़ कर जाना पड़ेगा महराज मेरी अवकात नहीं है जीतने की मैं बिना युद किये ही आपका मुल्क छोड़ कर जाने के लिए तैयार हूँ बहुत देर हो गई है गुरू माता जी म मुझ पर गुस्सा होंगे मैं चलता हूँ महराज और इंग्जेब तो भाग गया देख लेना एक दिन सभी मुगल ऐसे ही हमारा मुल्क छोड़ कर भाग जाएंगे महराज बहुत महनित की है आपनी और इंग्जेब तो भाग गया अब आपको भूक लेगी होगी चलकर कु में बहुत काम है सोचलो महराज मक्खन के साथ गरम गरम चूरमा तयार है क्या खयाल है मक्खन चूरमा जर्बाद पर खास्त किया जाता है पुतर मखन तो निकलाए तभी दूंगी ना पहले बड़ा खाएगा तभी तो बड़ा होगा क्यों चोटे पहले खाके बड़े नहीं होते जो बड़ा ना चोटा उसने तो भूख ही रह जाना है प्रेमो इधरा मधानी को भी पता है तुमारी भूख का आज तो पहले से भी क कि अन्हीं ज्यादा मखन निकला है बच्चों को मखन दे दे जल्दी चल्दी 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 मखन से ही पेट भर लोगे ही चूर्मा कौन खाएगा चूर्मा मुझे दीजे गुरु माता सच में आज तो बड़ी भूख लगे गंगु चूर्मा ने लाया ये रहा माता जी कंगु तू आट दिन की चुट्टी के लालच में होरेंग से बनने को तयार हो गया अगर तुझे बड़ा लालच दिया जाए तो भला तू क्या कुछ करने को तयार हो जाएगा नहीं जी मैं तो बस ऐसे ही खेल रहा था खेल में भी रिश्वत लेना ठीक नहीं है हाजी जी पुत्तर तुम सुबह से कहां गए थे गुरु माता जी पहाडी राजाओं और मुगल फॉज की नियत कुछ ठीक नहीं लग रही गुरु पिता के साथ बैठे सला मशवरा कर रहे थे वीर जी पर हमारे सिखों की फॉज मुगलों की फॉज से कम क्यूं है शेहर ग वीर जी वीर जी मुझे भी खिलाओ मुझे भी खिलाओ ओहो फते सिंग तु एक तरफ अज्जा तू अभी छोटा है देखो वीर जी उतना खुद नहीं जितनी बड़ी डंडी उठाई फिरता है पहले हमारे जितना तो हो जा फिर आके हमारे साथ ऐसे खेल खेलना फते सिं अब मैं भी आपके जितना हो गया हूँ अब नहीं आप मुझे रोक सकते चाहिए पास खड़े हो कर देख लो चलो खेलाओ मुझे जिद ना कर तुम्हें चोट लग जाएगी फिर क्या हुआ खेलते हुए चोटे तो लगती ही है यह खेल नहीं यह गतका है जो युद के मैदान में काम आता है फिर तो मैं जरूर सिखूंगा मैं भी युद पर जाऊंगा अब जल्दी जल्दी खिलाओ मुझे नहीं तो मैं अजीत वीर जी को बताऊंगा चल फते सिंग अपीछे अर मुझे अजीत वीर जी ने कहा है कि अगर मेरी कोई बात ना माने या मुझे कोई तंग करे मैं उनको जाके बताऊंगा तो आज किसी को डांड पड़ेगी आज किसी को डांड पड़ेगी और तश्रीफ लाओ चलो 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 बाबा फते सिंग के सर सजीद दस्तारे देख गुरु साहब ने निहंगों की पताशूर की थी फते सिंग चोटे और सब के लाडले थे इसलिए सिक संगत निहंगों को भी गुरु साहब की लाडली फोज कहकर बुलाती है आननपुर के धोखे, सिर्सा के कहर, गंगु के लालच और चमकार के घमासान युद्र के बाद मुगलों के कड़े पहरे को भेटते हुए गुरु साहब माची वाड़े से सलोनी गाउं होते, गाउं जट पुरे से गुजर रहे थे के रास्ते में उनको रायकोट वाले चौधरी रायकल्ला मिले सचे पाशा जीओ, मैं तो आपके पालकी में दर्शन करके धन्य हो गया, और कोई सेवा है तो हुकम कीजिए गुरु साहब ने कहा, किसी भरोसे वाले समझदार गुरु मुख प्यारे को सरहन भेजो, हम माता जी और छोटे साहबजादों का हाल जानना चाहते हैं सरहन की तरफ से आ रही हवाओं में बेचैनी सी है गुरु पाशा जीओ, मेरे नौकर नूरा माही की बेहन का निका सरांद में हुआ है इसको हम अभी भेई देते हैं, और किसी को शक भी नहीं होगा रजिया, रजिया, देख मैं तेरा भाई, राइकोट से तुझे मिलने आया हूँ मैंने तो सुचा था कि मेरी रजिया बेहन मेरे साथ लड़ेगी कि मैं उसके पास इतने दिनों बात क्यूं आया पर तु तो मेरे साथ ज़रा भी बात नहीं कर रहे क्या हुआ, इतनी नाराज है अपने भाई से रजिया, नूरा मुझे सब कुछ खोल कर बताओ, इसे असल में होवा क्या है गुरू गोबिन सिंग के छोटे साइब जादों को जब दीवार में चुनवाया गया था रसिया उस जगा से थोड़ी ही दूर खड़ी थी लकी विरे टोडरमाल ने वजीर खान से जगा खरी दी, अब वो उसी जगा पर माता और बच्चों को संस्कार कर रहा है वो यहां क्या हो रहा है लखी बड़ी हिम्मत दिखाई टाएमाल रहा है वो बजस्ट वो यहां भाषओवा यहां क्या है वो यहां क्या है झाझाँ कौ झाझाँ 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 गुरू साहब ने कहा मुगलिया सल्टनत की जड उखर गई अब इसके दिन उंगलियों पर गिने जा सकते है कौम की खातिर सब कुछ गुर्बान करने वाले के मात्य पर जरा भी शकन नहीं हाँ, जब कभी भी हम उनके सामने माता जी या साहवजादों की बात करते है तो तेरा पढ़ा मिठा लागे कहकर बात शुरू होने से पहले ही खातम कर देते है आज के दिवान की समापती होने से पहले अगर संगत में किसीने कुछ पूछना हो तो पूछ सकता है गुरु जी, अगर कोई पाप करता है तो क्या उसको इसी जनम में भूगना पड़ता है हाँ, बिलकुल गुरु साहब ने समझाया पापों का हिसाब यहां ही दे कर जाना है गुरु साहब ने मुस्कुरा कर कहा तो आखिर तुम पहुची गए बड़ी दूर से आये लगते हो जी गुरु जी, हमें अशीरवात दीजिए गुरु साहब ने कहा, वाई गुरु तुम्हारी मुरादें पूरी करे गुरु जी, पापी और अपराधी में क्या आंतर होता है पापी वो होता है जो पाप करने के बार में सुचे अपराधी वो होता है, जो उस सुचे हुए पाप को अंजाम तक ले जाए क्या पापी का चेहरा पढ़ा जा सकता है? पापी का पाप उसके चेहरे पर साफ शब्दों में लिखा होता है जिसको हम सिर्फ मन की आखों से ही पढ़ सकते हैं ये तो फिर आपके जिसे अंतर्यामी ही पढ़ सकते हैं हम तो किसी पर भी दोखा खा सकते हैं गुरु साहब ने कहा धोखे से ही तो पाँच में गुरु साहब को लाहोर बुलाया गया था क्या उनको पता नहीं था? पता था पर रब को प्यार करने वाले रब की रजा में ही रहना पसंद करते हैं गुरु जी, इन तुर्कों के पापों का हिसाब कौन करेगा? क्या उनको भी कभी उनके किये सारे जुल्मों की सजा मिलेगी? गुरु साहब ने समझाया जैसा अनाज धर्ती में बीजोगे वही हुगेगा उसी को काटना पड़ेगा काटने की रित्रू कब आएगी? ये निरंकार जानता है गुरु जी, इतनी भी गर्मी नहीं फिर इन दोनों के माथे पर पसीना? इन दोनों की आँखों में मैंने अजीब सी बेचैनी देखी है बाकी आप जग गयाता हो गुरु साहब ने समझाया खालसा जी, हर एक प्राणी अपने आप में पूरा ब्रामांड है किसी के ब्रामांड में जांकर देखोगे तो उसके गुण अवगुण आपके अंदर आ जाएंगे अच्छा यही होगा कि हम अपने अपने ब्रामांडों की खोज करें इसी खोज में ही हमारे मन को सुख और शान्ती प्राप्त होगी जो ब्रहमंडे सोई पिंडे, जो खोजै सो पावै क्या सोच रहा है? खमाल है, पहली बार मिलकर गुरू का इतना सर हो गया तेरे पे देखा नहीं, वो कैसे मुस्करा रहे थी जैसे उन्हें पताओ कि हम क्या करने आया यहां मैं तो उनकी मुस्कराट देखकर ही डर गया गुरू साहब की आँखों में कितनी सचाई है देखा दो ने? मैं अपने शिकार की आँखों में उसे मारने के बाद देखता हूँ यह देखने के लिए कि वो मर गया यह नहीं मैं तो कल सुबह ही वापिस जा रहा हूँ ओई रुहानी गुरू के नए चेले वो जिसका नाम वजीर खान है ना उसके अंदर शैतान की रू है उसने तेरे इसी गुरू के बच्चों को कितनी बेरहमी से मारा था याद है ना अगर यहां से खाली आद गए ना तो वो तेरे साथ तेरे सारे परिवार को से भी जादा पे रहमी से मारेगा अब रब का नाम ले और शान दो कर सोजा दो चार दिनों में मैं गुरू का काम तमाम कर दूँगा तो बार पहरा देना बस शुक्रिया ये पंजाब का नक्षा है मादवदास इस नक्षे को त्यान से देखो ये अनन्दपुर्जाहब ये सरहन और ये चमकौर इस नक्षे पर से जालिमों का नाम और निशान मिटा देना है जिस वक्त मादवदास ने शस्त्र विद्या के साथ साथ गुरूबानी में लीन होना भी सीख लिया गुरू सहाब ने मादवदास को अमरेच चका कर खाल सा पंत में शामिल कर लिया निरंकार ने अपनी माया से ये एक ऐसी तस्वीर बनाई एक तरफ भाई दयासिंग जिनको गुरू सहाब जी ने पंच प्यारों के साथ पहली बार अमरेच चकाया था और दूसरी तरफ बन्दा सिंग बहादूर जिसको आखरी बार गुरू सहाब ने अपनी हुजूरी में पंच प्यारों के द्वारा अमरेच की दिख्षा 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 जब मैं पहली बार सिंग सजा थाना बंदा सिंग तब मेरे भी यही आप भाव थे भाई दया सिंग्जी ये पगड़ी ये पगड़ी तो ऐसे है जैसे सर पर ताज है मैं इस ताज को पंजाब की शान बना दूँगा आपने ये ताज पहली बार कहां पहना था अनन्दपुर जब भी आप अनन्दपुर कहते हो मुझे परिवार का बिछड़ना याद आ जाता है सरसा नदी पर बिछड़ने के बाद माता सुंद्री जी की गु कोट से गाव दीने कांगल होते हुए गुरु साब ने तलबंडी गाव पर जाकर डेरा लगाया धीरे धीरे संगते जुड़ने लगी और वजीर खान बादशा ने सरहन बैठी हुई फौजों को दिल्ली बुला लिया और वजीर खान शान्थ होकर पैठ गया बंदा सिंग देखते देखते तलबंडी में ऐसी रौनक हो गई कि पाव रखने की जगा नहीं थी माता सुन्दरी जी उस वक्त दिल्ली में थी ये खबर उन तक पहुँची आओ सुखा सिंग कैसे आये हो सब ठीक तो है ना गुरु साब साबों की तलबंडी पहुच गए हैं फिर से भारी संक्या में लोग आ रहे हैं दिवान सज रहे हैं संक्ते जूड रहे हैं आई करो ओए भले आदमी ये तो खुशी की खबर है तुझे देकर तो मेरे हाथ पर ठंडे हो गए थे मैंने सोचा पता नहीं क्या हो गया तू ठेहर यहां मैं अभी जाकर ये खुशी की खबर माता सुन्दरी जी को रुको भाई मरे सिंग जी ये खुशी मेरी खबरहाट क कारण नहीं है अच्छा चारों साहब साधे और माता जी को बस एक दो को छोड़के आपके सहबजादों की सारे कपड़े तयार है माता जी वाइगुरी ने अपकी अर्दास परवान कर ली है सुक्खा सिंग बड़ी अच्छी कवर लेके आया है गुरु साहब जी इस वक्त तलवंडी में है फिर से संगत जुड़ने लगी है वहां दिवान भी सचते हैं तेरा लाख बार शुकर है मेरी ताता तुने मेरे दिल की मुराद पूरी की इसी वक्त सापों की तलवंडी के लिए तैयारी करेंगे भाई सुक्खा सिंग जी आपके मूं में खीशक कर समझन अब कैसे शुक्रियादा करो आपने हमें जीवित कर दिया सुक्खा सिंग मुझे बता रहा था कि मेरे चारो लाल के बारे नहीं सुक्खा सिंग हाँ भूलो वह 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 चारो वह है तो पिर तेर किस बात की जल्दी करो तिल करता है अभी उन चारो को कस के सीने से किसी अपनी अउलाद का स्पर्श मेहसूस कर रही हूं। अपनी बेटों को मिलने की बड़ी चाहत है। जल्दी तलबंडी पहुंचते हैं। बड़े चाहसे चले ती मां। चलो माता साहिब को और। बता आप सुखा सिंग मैं तेरी बाते माता जी को कैसे बताओ। ए सचे पाश्या। हमारे में तो हिम्मत नहीं माता जी के सीधे उचाहत बरे दिल को ठेस पहुंचाने की। खुरू जी हमें माफ कर देना। ये काम अब आपको खुद ही करना पड़ेगा। बड़े चावानाल तुरी सीमा के पुत्ता दे दीदार होणगे। पुत्त पोणगे कल जे ठांड मेरे ते समन दातार होणगे। ते समन दातार होणगे। बड़े चावानाल तुरी सीमा के पुत्ता दे दीदार होणगे। कर ले ट्यों करते होणगे झाल कर दे दात दिदे मेरे पुत्ता थानगे। चुम चुम निक्के आनू गोदीच खिडावांगी वड़े आनू कुट के कलेजे नाल लामागी रखा हिक्च बणा के चैन दिल्दा वखा देखुमार होनेंगे ते समने दातार होनेंगे बड़े चावानान तुरिसी मामा के पुत्ता देदीदार होनेंगे गुरू साहब ने कहा उठ भी जाओ अब आने जाने मिलने बिछरने के साथ ही निरंकार की दुनिया चलती है भाग में लिखा जीव आत्मा को भोगना पड़ता है संजोग विजोग दो एकार चलावाय लेखे आवे पाग बच्चे और माता जी कहीं नजर नहीं आ रहे निरंकार की रजा में खड़े गुरू साहब ने कहा पर मैं तो माता को भी देख रहा हूं और बच्चों को भी कहा है गुरू साहब ने कहा मेरे सामने माता माता जी भी है और ये बच्चे भी है जी मैं अपने बच्चों के बारे में पूछ रही हूं गुरू साहब ने कहा मैंने भी बेगानों की तरफ इशारा नहीं जी और चारों साहिब सादों के बारे में पूछ रहे हूं गुरू साहम ने कहा इन पुत्रन के सीस पर वार दिये सुथ चार चार मुए तो क्या हुआ जीवत कई हजार जीओं दीगी मर गई मां की कहर टै गया है जूं काल जैचो कोई रुग पर के ले गया है मावार वार बेखे करके हजार जैरा पुत्रा बगेर दिसदा सारा जहां हाने रा फोड़ी ने जीवी छोड़े मुड़के नहीं मिलाए पीचार सहबजादे गुरु सहाब ने भाई दैया सिंख से कहा बच्चों की माता से कहो उनको अपने बच्चों की शाहादत पर आंसू बहाने का पूरा हक है लेकिन अपने चारोपुत्रों के साथ साथ उन हजारों की कुर्भाणियों को भी शामिल2015 जिन्होंने हमारे एक इशारे पर दुश्मन की तलवारों के नीचे अपने सर रख दिये वक्त गवा है जब जब भी चमकौर की गड़ी का दरवादा खुला मेरे पांच सिंग दुश्मन का सामना करते हुए शहीद हो गए फिर क्या हुआ अगर उनमें मेरे बेटे भी थे क्या मैं अपने बेटों का शोक मनाऊं और बाकी सब को भूल जाऊंगी हर्गिज नहीं ये बेनसाफी मैंने ना कभी अपने खाल से के साथ की है और ना ही कभी करूँगा माता जी जोर्मा तयार है मैंने तो चारों के लिए जोर्मा बनवाया था आपने तो मेरी जोली इन सब से भर दी इन सभी में बांड़तो ममताते महर होई वेखे अजब नजारे बेठे हजार होके गोबिंद दे लाल चारे पुत्राच खाल से विच्छ ना फर्क है न दूरी भर दी आपे ही खाने चूरी ताते ने पुत्खाजारा चोली मेरी जपाए हजार से विजाने चार से विजाने चार से विजाने भाई दया सिंग जी अब तो मैं भी सिंग सच के आँँ गुरु साहिब मुझे भी आप सबके साथ सराहन ले जाएंगे और वहाँ जाकर हमें हिसाब लेना होगा साहिब जातों के खून के हर कत्रे का चल्दी पंजाब चलो ये वजीर खान चुप बैठने वालों में से नहीं है गुरू को मारने के लिए दो पेशेवर कातिल भेज दिये मुझे तो ये फिक्र है कि बच्चों पर जुल्म करके और पीठ पीछे हमला करने की आदत डालकर कहीं आप सूर्माओं की तरह युद में लड़ना ही ना भूल जाओ क्या होगा अगर कभी गुरू की साथ आपका जंग में मुकाबला हो गया तो जंग की नौबत तो तब आई थी जब वो गुरू सिंदा बचेगा बड़ी बेगम आपको समझाते इस दुनिया से रुकसत हो गई मुझे अपनी जान की कोई परवा नहीं ये जल्म ना करो अब मैं कुछ नहीं कर सकता जरीले सांप शिकार पर निकल चुके हैं बस अब दसने की देर है आजा जी गुरू साथ देखके आते हैं कि तंबू में ही रखा था ना हाँ हाँ तू चलतो से ही तो बाहर रुखना मैं बस अभी काम तमाम करके आया कि चल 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 तराम से इतनी रात गया इन गोड़ों को क्या हुआ चल देखके आते हैं यहां तो सब ठीक है कि रहरे ला टो मैं बाहर यहां तो मैं फड्सकाइड़ कि आते हाँ कि अ बाहरे देखके लाब है कि वहां एक भी पकड़ो इसे इसने अपने साथी के साथ मिलकर गुरु साहिब बेवार किया है कान है तू कहां से आया है मुझे वजीर वजीर खाने गुरु साहिब का जख्म काफी गहरा था वेद्दे ने उसको सी कर खून का बहना तो बंद कर दिया पर जख्म की गहराई के बारे में उसे ठीक अंदाजा नहीं लग पाया गुदावरी के किनारे बादशा बहादुर्शा के डेरे से सिंगों ने एक अंग्रेज डॉक्टर को बुला कर इलाज करवाया उसने तसली दी के जख्म तो ठीक हो जाएगा और गुरु साहब को कम से कम छे महीने आराम करना पड़ेगा ज्यान रखना होगा खत्रा बढ़ सकता है बन्दा सिंग मैंने कहा था ना आप से वो शांत नहीं बैठेगा जालिम वजीर खान पंजाब से संदेश आया था के गुरु साहब के भेजे पैगाम घर घर पहुँच गए हैं लोग घरों की च्छतों पे खड़े होकर सच्चे पाथ्षा की रह देख रहे हैं गुरु साहब की च्छाती का जख्म उनको घोड़ी की लगाम नहीं पकड़ने दे रहा था इसलिए उन्होंने कुछ चुने हुए सिंगों की मौजूदगी में अपने पंज प्यारों की सहमती से अपने घोड़े के शैसवार को निक्त करने का फैसरा सुनाया पंजाब को जाने वाले जथे की अगवाई बंदा सिंग बहादूर करेगा जो हो कम गुरु साहब जी मैं इसको अपनी कुछ सोगातें भेंट करना चाहता हूं यह हैं हमारे तरकश के पांच तीज वो है नगाड़ा, खालसे के गरजने की आवाज यह है केसरी निशान, खालसे की पहचांग अब हम बताते हैं कि हम किस रूप में तुम्हारे साथ होंगे गुरु साहब ने फिर भाई विनोज सिंग, कहन सिंग, विजे सिंग, बाज सिंग और भाई राम सिंग को आगे बुलाया यह हैं पंज प्यारे, इनके रूप में हम हर वक्त तुम्हारे साथ होंगे इनकी रजा में रहकर तुम्हें चलना पड़ेगा इनके हुक्म को तुम अटल होकर मानोगे जो हुक्म गुरु साहब जी फिर गुरु साहब ने पंज प्यारों से कहा आप पंज प्यारों को बंदा सिंग का ख्याल रखना है जब कभी ये खाल सापंत की नीती से भटके इसको सही रास्ते का मार्ग दर्शन करवाना है हमारे पास समय बहुत कम है हमने 25 सिंग और तयार किये हैं जो आपके साथ जाएंगे मोगलों की बुरी नजर से बचते हुए आप सभी को बड़ी फुर्ती और चुस्ती के साथ यहां से रवाना होना है पांच-पांच सिंगों का जथ्था बना कर निकलना है लंबार रास्ता लेना पड़े कोई परवा नहीं ले लेना गाउं बुडिया पहला पड़ाओ होगा बंदा सेंग गोड़े की लगाम तुम्हारे हाथों में होगी तुम सिंगों के जथ्थे के सरपरस्त हो लड़ना पड़ जाए तो मेरा इंतजार नहीं करना पीछे कभी नहीं हटना किसी को कुछ कहना सुनना है कल सवेरे जथ्था पंजाब को रवाना होगा तू तो एकदम पठान लग रहा है हाँ कोई भी पैचान में नहीं आ रहा मुगलों की बुरी नजर से बचकर जो निकलना है गुरू साहब मुश्कुराए और कहा हमें पता था तुम आओगे कोई सवाल जी सिंग तो और भी बहुत है जो शुरू से आपका साथ देते आ रहे है फिर आपने इस बंदे को ही क्यों गुरू साहब ने कहा तुम्हारे सवालों में इमानदारी है बंदा सिंग हमें काफी समय से किसी योधा की दलाश थी इसलिए हम तुम्हारे मठ में पलंग पर विराजमान हुए थे गुरू जी इतना विश्वास दिलाता हैं कि मैदाने जंग में बंदे का खंडा खड़गेगा जब तक आप आकर कमान नहीं समालते गुरू साहब ने कहा अगर हम ना सके आप नहीं तो सद्बुधी दी है होता वही है जो अकाल पुरक चाता है उसकी मर्जी को मैं आपका हुकम समझ लूँगा गुरू साहब ने पूछा क्या तुम्हें हमारी कमी महसूस होगी जी नहीं क्योंकि मैं तो सिर्फ सिंगों की अगवाई कर रहा हूँ सिंगों के असली सिनापती तो आप ही हो गुरू जी ये मैं जानता हूँ कि आप सिर्फ मेरे ही नहीं बल्कि हर सिंग के हमेशा संग रहते हो गुरू साहब ने खुश हो कर कहा मेरा बंदा सिंग भाहदूर तुम वाकी में हर तरह से तैयार हो आओ तुम्हारे जाने से पहले अर्दास कर ले बंदा गुर किर पाले निकला तेरा बंदा हूँ कह निकला ओले सो निहाँ ताद कि आपा बंदा गुर किर पाले निकला तेरा बंदा हूँ केह निकला बन अमन कबादल बरजैगा बिजी दीपन जुल्म पे कड़केगा बंदेदा खंडा खंडा खंडेगा बंदेदा खंडा खड़के गाँ गुरू साहब का जखम काफी गहरा था पर वैद्य का कहना था के उनके शरीर में धीरे-धीरे जहर फैल रहा है सिंग ये सुनकर बहुत गवराय हुए थे गुरू साहब ने उनको बुलाकर समझाया के चिंता करने की कोई जरूरत नहीं रब की रजा में ही सबका भला है गुरू साहब ने फिर डिया सिंग जी से कहा गंत साहब जी का प्रकाश करो हम एक रस्म अदा करना चाहते हैं उन्होंने फिर ऐलान किया खालसा जी आज रस्मी तोर पर हम एक घोशना कर रहे हैं फैस्रा तो बैसाकी के दिन ही हमने कर लिया था जब हमने पंज प्यारों को अमरिच चकाया था आज हमने पांच पैसे श्री गुरू गुरू साहब के आगे चड़ा कर माथा टेक दिया है आज के बाद हमारे भी और आपके भी यही गुरू होंगे अब से कोई भी देहधारी गुरू नहीं होगा हमारी जोत श्री गुरू गुर्ण साहब में विराजमान रहेगी और उस तक पहुँचने का एक ही रास्ता गुरू पंथ खाल्सा होगा आज्या पही अकाल की तभी चलायो पंथ सब सिखन को हुक्म है गुरू मानेयों गुरंत हमारी तरफ से सारी संगत फते परवान करें वाई गुरू का खालसा वाई गुरू गुरू की फते हैं बोले सो नहाँ हो सिया कालब बंदा सिंग जी हमले की शुरुवात हम नहीं करेंगे अगर उन्होंने हमला किया तो फिर खतम हम करेंगे होई रुको कहां जा रहे हो अपने घर तलाश ही लो इनकी हम तलाश ही नहीं देंगे अच्छा बड़ा टेड़ा सूर है तेरा तेरी तो जब भी कोई नेक काम के लिए जा रहा हो उसे टॉक थे नहीं इस तरह की मुसीबते तो कदम कदम पर टकराएंगी आगे क्या सोचे जा तुम मेरे वल है ता क्या मोचंदा तुद सब किछ मैंनू सौपया जा तेरा शिरी गुरू गरन सहाब जी को गुरगदी सौंपने के बाद जिस शाम गुरू सहाब ने संगत को दुबारा ही कठा किया उस दिन नांदेड में सुभे बड़े अन्होने ढंग से हुई थी पंच्छी चह चहाए नहीं मोर हिरन मस्ती करने की बजाए उदास आंकों से गु हमारा जख्म हमें इश्वर का संदेश दे रहा है कुछ देर बाद हम अपनी अंतिम सांस लेंगे रब कहवास्ति गुरुजी ऐसा मत कहिए सच्छे पाद्शा हमें छोड़ कर जा रहे हो ये उचित नहीं है गुरु साहब ने समझाया जैसे निरंकार के दिये हुए स्वास पूरे होते हैं मौत इंसान को अगले सफर का मुसाफिर बना देती है ना पहली पाद्शाइयां दुनिया छोड़ कर गई ना हम जाएंगे हाँ अकाल पुर्ख के हुकम से ये पांच तत्वों का शरीर छोड़ कर हम सदा के लिए परमात्मा में विलीन हो जाएंगे फिर जो हमें सच्चे दिल से याद करेगा हम उसके पास हाजिर हो जाया करेंगे आप सबने आज से पर्चा शबदा पूजा अकाल पुर्ख की दिदार खालसेदा से दान ते पैरा देना वक्त आ गया है अच्छा अब हमें जाने की आगया दीजिए हमारी तरफ से सभी संगत को फते परवान हो वाए गुर्जी का खालसा वाए गुर्जी फते हमारी तरफ पर भाही प्या है हाँ हाँ आप तीनों के लिए बहुत जगा है आजाओ अंदर आजाओ ओई तुने सिख्खों के बारे में सुना है तु सिख्खों की बाद छोड़ पहले ये सुन मैंने सुना गुदावरी किनारे बैठा बहादर शाह सेना के साथ दिली को लोट गया दख्खन में वैली बगावत अब शान्त हो गई है तु सिख्खों के बारे में क्या कह रहा था अब तो लगता है नदेड बैठे सिंग भी पंजाब को लोट चाएंगे क्यों बुरी खबर है उनके दस्वें गुरू गोबिन सिंग इस दुनिया से चले गए है क्या हुआ था बिमार थे नहीं सुना चाती पर कोई जखम था जिसका जहर सारे शरीर में फैल गया था अगर हम ना आ सके आपने ही तो सद्बुधी दी है होता वही है जो अकाल पुरक चाहता है उसकी मर्जी को मैं आपका हुकम समझ लूँगा मबारका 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 इतनी खुशी तो मुझे खुदा कभी दिल्ली के तक्त पे बिठा दे तो भी नहीं मिलेगी जितनी आज गोबिंद की मौत की खबर सुनके मिली है ये सिक्खों का अंत है जश्न हो यह लगता है जैसे सिर्पर आस्पान ही नहीं रहा पिता की मृत्व के बाद पुत्र को परिवार की जिम्मेदारी की पगड़ी पहनाई जाती है इसलिए गुरु साहब हम हजारों को पगड़िया पहना कर चले गए हैं अब उनके सपनों को पूरा करने की जिम्मेदारी हम सब की बनती है यह आप क्या क्या रहे हैं? गुरु साहब को कुछ नहीं हुआ उनको अपने सिंगों की बहुत चिंता है देखो, सोचते सोचते कहीं को दावरी की तरफ निकल गए होंगे भाई दया सिंग जी, जाइए, ढूंडिये उनको जाइए, जैसे पिछली बार आप माची वाड़े के जंगल में गए थे गुरु साहब मिल गए थे, इस बार भी मिल जाएंगे जाइए भाई दया सिंग जी, गुरु पिता को ढूंड के लाइए हम उनके बिना नहीं जी सकते किसी को तो पूछिए, गुदावरी नदी के किनारे किसी को तो पूछिए माता जी, आपी पूछिए, किसे से तो पूछिए पूछूंगी, सबसे पूछूंगी, एक बार माता गुजरी जी मिल जाएं उनसे जरूर पूछूँगी जिन्होंने ऐसे अनोखे लाल को जनम दिया जरूर पूछूँगी बोल मा गुजरियें बोल मा ए भोडियें तस तेनू पता से के ना तेरे पुत जे अपुत होणा नई जहान ते होणी नई यों तेरे जै मा तस तेनू पता से के ना तिल्ली वाल पितानू शहीद होण थोर देगा रीस कोण करू तेरे लाल दी तिल्ल कत जन्जूआत सिरव तेवार देगा अपने हिसे दे चांळि दस तेनू पता से के ना मैं दस तेनू पता से के ना गुरु साहेब ने कहा था हम सब लोग नंदेड से निकल कर पहली बार यहां बुढिया में इकठा होंगे पता नहीं था, यहां बैठ कर दुख सांजा करेंगे दस तेनू पता सीखे ना रब दाह पुत मेरा पुत में विजान दिसां बेड़ा एने हिंद कोगे थारीना रब दिया बंदियानू रब वलो हुंदा सता डोलना ते बोलना मना जान दी मैं सब कुछ सांज हां मैंनू पता सीखा हां पांच प्यारों ने मिलकर फैसला किया है कि अब पीछे नहीं हटना नम आखों से मन्जिल धुंदली नजर आती है अपनी आखों से आसू पोचो और दुश्मन की आखों से नींद उला दो क्या हुआ अचानक इस तरह उठियों गए ये सिर्चिठी नहीं आजादी की किताब का पहला पन्ना है जो पढ़ेगा जोश से भर उठेगा पंजाव दूर नहीं चिठीयां मिलते ही लोग भारी संख्या में हमसे जुड़ने के लिए आ जाएंगे पर हम तो खुद तंगी में हैं उन सब का ख्याल कैसे रखेंगे जब कोई मुश्किल आए और जहां हमारा जोर ना चले बस कलगी धर पिता के आगे अर्दास करो सिर्य उपर ठाड़ा गुरसूरा नानकता के कारजबूरा तंगी तोशी भी दूर हो गई और दिल्ली भी नहीं जाना पड़ा इन लुबाने सिखों के दस्बन से हमारी मुश्किले दूर हो गई ये क्यों भाग रहा है बंदा सिंग जी कुछ लोगों का जुन्दा हमारी तरफ आ रहा है ये तो किसी गाउं के लोग लगते है ये तो टाकू है चल भागो इनको क्या हुआ मुझे मत मारो हम अपने घरों को खुला चोड़ कर आये हैं सब सामान वही पर है जो चाहिए जाकर लूट लो मुझे मत मारो हम लुटेरे नहीं है देखिए मेरे पास कुछ नहीं है जाओ हमारा गाउं लूट लो जाओ कौन लूट रहा है तुम्हें खुंखाट डाकू रंदीर से हो आप उसी के आदमी हो ना नहीं नहीं हम डाकू नहीं है डरो मत हम तुम्हें इन डाकूओं से बचाएंगे वो बागर काउं पे हमला बोलने वाला है घबराओ मत बिनोट सिंजे ये पंजाब में जालिमों के खिलाफ हमारा पहला कदम और बागर में डाकू रंदीर सेयों का आखरी बेजा बंदा गूरू ने तबस्वीत आगी है लोगों के मनों में जैसे आशा नहीं जागी है उस्ताद गाओं खाली है जाओ घरों को लूटो और जिस गर से कुछ नहीं मिलता उससे आख लिकातो और रंदीर से आओ तू कौन तेरे में इतनी हिम्मत कहां से आई मेरे आने की खबर सुन परिंदे भी घौंसला छोड़ जाते हैं अब तो मेरे आने की खबर सुन उजड़े गाओं भी बस जाते हैं जिसके उपर मुघलो का हाथ हो उस रंदीशियों के साथ टकर तेरी इतनी जुरत रंदीशियों को रोकने वाला कौन है तू मजलूमों के वो दोस्त हैं नेकी उनकी पहचान है उस गुरू का शिर्वाद लेकर निकला पंदा सिंग बहादूर मेरा नाम है जुरूर लेकर परोड़, रुछुँ! इन पराइ! र voorफ तरोय को इनी पस्कति-'याश्याशव इन्मित सेंक कभी नियत्थे परवार नहीं करते, यह ले हम आपके बहुत शुकर गुजार हैं जो आपने हमें डाकों से मुक्ती दिलाई इतने खुश मत हो, असली डाकों अभी मरा नहीं, असली डाकों मुगल है अगर सची आजादी चाहते हो, तो आप सब को अपने लिए लड़ना पड़ेगा आया है मसीह, आया है लोगों को दर्द बंट आया है ये गुरू जाता जाता पता ने कौन सी मुसीबत हमारे गले डाल गए फोस्दार साफ, रास्ते में आरा हमारा खजाना बंदा सिंग ने लूट लिए है बंदा सिंग ने जलम सहते हुए कई कस्बों और तहसीलों को आजाद करादे बस इसका ही इंतिसार था उसकी शौरेगाथा की गूंज ने वजीर खान के सिंगहासन की नीम हिला दी क्यों आली सिंग माली सिंग सिखों का ही कौर गुरू पैदा हो गया दिल्ली के आसपास पंजाब के छोटे मोटे कस्मों को जीत कर वो क्या समझता है सरहन पे हाट डालेगा ये सभी सिखों को हमारे सरहन में ही आकर क्यों मरना होता है अब तुम ऐसा करो उस तक पैगाम पहुंचाओ कहो कि सुबाई सरहन से टक्कर लेके दिखाए देखना फिर उस बंदे का बहादूरपन कैसे निकलता है तुमारे गुरू को तो मैंने दक्षिन की तरफ भेजा वो वहाँ खतम हो गया इस गुरू के बंदे की हडिया का तो मैं सुर्मा बना कर सरहन के लोगों की आँखों में डालूँगा बस यही प्रचुप होजा वजीर खान हम अपने गुरू जी की और उनके भेजे हुए जथेदार की और बेज़ती परदास नहीं करेंगे इतनी हिम्मत हाँ याद करो इसी कचहरी में खड़े होकर छोटे सा अबजाद्या ने क्या कहा था जब जनाब ने पूछा था अगर तुम्हें आजाद कर दिया जाए तो तुम क्या करोगे मैं इनसे ये तो बुछलू कि ये आजाद होकर क्या करेंगे वही करेंगे जो हमारे गुरू पिता कर रहे हैं और जो सिंगू की आने वाली नसले करेंगी आखरी सांस तक जुल्म और बे इंसाफी के खिलाफ लड़ेंगे वो कैसे? हम अपने गुरू पिता के सिंगों को फिर से ही कठा कर फॉस्ट यार करेंगे वो ही सब हो रहा है उनको तो शहीद कर दिया पर उनके कहे बोल तो अटा ले ना गुरू के सिंग फिर से कठे हो गए है और जल्दी बंदा सिंग बहादूर के दाए हाथ का अंगुठा तेरा गला दबा देगा खामोश गुस्ताको इन दोनों को कोठरी में बंद करो और इनके लिए भयानक मौत का इंतजाम किया जाए भयानक माँ तो तेरी पंजाब में पहुंच चुकी है वजीर खान अब तू उसके हाथों बच नहीं सकता बंदा बहादर कल कैठल से कुछ लोग मिलने के लिए खासा जी, जो सिंग हमने पंजाब चिठियां देकर भेजे थे वो कुछ खबर संदेशा लेकर आए हैं हाँ, भेजो ने सिंग जी मैं समाने जाकर आया हूं जी समाना को अगर बाहर से देखे तो बहुत खुबसूरत लगता है मगर अंदर जाए तो हालात कुछ और ही है मेरा करजा चुकाए बगएर समाने से भागने की कोशिश पूशते हो गई पर आपका करजा नहीं उत्रा हम तक गया मेरा करजा उतारख कर क्या करजा था उस गरीब पर करजा तो कुछ है index पहले तो उस गरीब से काम करवाते हैं पिर उसको सिर्फ एक वक्त की रोटी देते हैं फिर जब वो भूखा मरता रोटी के लिए और पैसे मागता है तो उनको उनके ही हक के पैसे करजे के रूप में दिये जाते हैं ताकि वो सारी उमर उनके नीचे दबे रहें ये लोग पुष्टों अंदर पुष्टों करजे की चक्की में पिस्ते चलिया रहे हैं अगर किसी कमरे अपनों को उनके धर मुनसार बिदाई ना मिले तो सोचिए क्या हालत होती होगी वही हालात सड़ा के लोगों के हैं कब तक ये जुलम होता रहेगा कब तक अपने मरों को दफनाते रहेंगे वोसदर साथ मुझे मेरे पिताजी कांतिन संसकार करने दू तेरी इतनी जुरत जो तुने सडोरा का कानून तोरा इसकी और इसके बाप की लाश को यहीं दफन कर दो जो कपूरी में मैं देखकर आया हूँ उसको बताते हुए मेरा सर शरम से चुक जाता है ऐसा क्या होता है बहाँ दोली किसी भी जाती या किसी भी धरम की हो कपूरी में उसका रास्ता कादर उल्दिन की हवेली से होते हुए चाना तै है अब ले जा सकते हो अपनी बेटी को इसके पती के पास कादर उल्दिन की हवानियत के डर से कपूरी के लोगों को इस रसम की चैसे आदसी होकी हो पंजाब तो नर्क की बटी में दर खोके रह गया है मादोदास वो कौन सा ऐसा मंत्र है जो सरयाम हो रहे अत्याचार की तरफ तुम्हारा ध्यान नहीं जाने देता मेरी मानों एक बार फिर से सफर शुरू करो रास्ते में तुम्हें दरीब मेहनतकश रोते हुए किसान मिलेंगे उनके आंसूर पोछना उनकी मुस्कुराहट के पीछे बैठा परमात्मा तुम्हारा इंतजार कर रहा है हम अपने बंदों के साथ इस समय यहां है हमारा मकसद सरहंद है पर सरहंद पहुँचने के लिए हमें सबसे पहले समाने तक का सफर तै करना होगा समाने की फौद के गिंती तो काफी है हाँ उम्मीद है हमारी भीजी चिठ्थियों के जरिए तब तक हमारे साथ हजारों लोग जुड़ चुके होंगे और समाने तक पहुँचने का खर्चा कैथल और सोनी पत के अमीरों चौधरी और फौजदारों ने अपना और गरीबों से लूटा हुआ पैसा सरकारी खजाने में रखा हुआ है मेरी नजर उस पर है आप जी पांच प्यारों की क्या राय है बंदा सिंग ने फिर सोनी पत और कैथल के खजाने पर अपनी मुबड लगाई बैरागी सिंग और भाई फदे सिंग भी अपना जद्था लेकर बंदा सिंग के साथ आमिले मैं तो सिखों को किसी चर्चा के लाइक ही नहीं समझता और तुमने सिखों के हमले की अफ़वाह सुनकर समाने के सबी अमीरों को इकठा कर लिया बंदा सिंग की ताक्र दिन बढ़ने लगी अब उसने अपना रुख समाने की तरफ कर दिया पंदा सिंग ने समाने पर हमला बोल दिया जब सिंगों के जैकारे आम किसानों ने सुने तो उनके तोस्टे और भी पुलंद हो गया अठ्यारों की जगहे जिसके हाथ जो भी आया वो ले कर अमीरों के पीचे पढ़ गया और हला बोल दिया देखते, देखते, समाना तबाह हो गया। बंदासिं, हीरे, जुहरत, जो चाहिए ले लो, मुझे छोड़ दो, मुक्ती देदो मुझे। देदो इसको मुक्ती, और चोराहे पर ले जाकर उल्टा टांग दो। चोटे सहाब दादों को दिवार में चिनने वाले दो जल्लाद, शाशल बेग और पाशल बेग भी समाने की रहने वाले थे। बंदा आगया। बंदा आगया। हमें माफ कर दो, यह सब कुछ वजीर खाने क्या था, हमारा कोई कसूर नहीं। नहीं, तुम्हारा गुना भी उस दरिंदे से कम नहीं था। सिर्फ तुमने ही यहां की, सारे सरहंद ने ना कर दी थी। अपनी आजादी के लिए तुमने मासूम बच्चों को जिन्दा दीवार में चिन कर दम घोट कर मारना चुना। मैं पुता उन्दादी थुम्हारा जोग्चों जिसी थी, सारस गट ने से कशyim हा। । इस वह उन वह उन सकते हैं वह उन प्रादर को चीज़ के वह उन सकते हैं इतनी बर्भादी, इतना खून खराबा, ये सब कुछ मेरे कारण हुआ, ये सब करने के लिए तो आपने मुझे पंचाद नहीं भेजा था, सच्छे पाध्षा, आज कहीं फिर मेरे हाथों हिरनी के बच्चों का खून तो नहीं हो गया, नहीं बंदे, तुमने कुछ नहीं किया, गुरू साहब ने कहा, अंतर्यामी पाध्षा, मेरे दिल की हालत आपके सिवाए और कौन जान सकता है, मुझे बख्ष दो, गुरू साहब ने समझाया, ये तो जालिम लोगों की सताई हुई जनता की गुस्से का जौला मुखी पूटा है, जिसके लावे में वो खुद भी बह गये हैं, पर गुरू जी, हमें लोगों को थोड़ा और समझाना चाहिए था, रोकना चाहिए था, गुरू साहब ने कहा, इस नफरत के तुफान के आगे, अगर तुम खड़े होते हैं, तो इस तुफान में तुम्हें भी साथ उड़ा कर ले जाना था, तुम्हारे जैसी गलती हर इनसान करता है, जब वो ये सुचता है, कि यहां जो कुछ भी उसके साथ होता है, उसका का बंदा ने अमीरों द्वारा गरीबों से की गई लूट को वापस गरीबों में बांट लिया ऐसा हर, ऐसा हर तो मेरे दादी के पास था, हां, ये, ये तो वही है, हां हां, ये तो वही है ये देखो काके के बाबो, बंदा सिंग रहमतों ने आपके बच्चे को खऱसे से मुगत करवा दिया आपके सामों के पास, कितने कितनी जमीन है, दो भी गे, हां, चार भी गे जमीन हमारी नहीं है, जी, हम तो जोते हैं आज के बाद, वो जमीन आपकी है ये सच, ये सच बोल रहे हैं, ये ही क्या हो गया? भाई फदे सिंग जी, मालिक वो जो जमीन को जोतता है, अब से आप समाने के फौजदार हो, जो जो जितनी जमीन जोतता है, उस जमीन को उसके नाम कर दो, आज के बाद, जमीनदारी खत्म! हुजूर, हुजूर, समाना, तबाह हो गया खान साब, खबर मिली है कि भारी तादाद में लोग माजे मालवे के इलाके से इकठे होकर बंदा बहादर के जथे में शामिल होने जा रहे हैं, नहीं, मैं ये नहीं होने दूगा, सरंद के इस तरफ से सिंगों का जथा तो क्या, बच्चा भी नहीं जा पाएगा, जो बंदे का नाम ले उसकी जुबान खीन चलो, जो कदम उसकी तरफ बढ़े, उन कदमों के टुगड़े कर दो, हुक्म की तामील हो, बंदा सिंग वजीर खान की हर चाल से वाकिव था, उसने फिर अपना रुख सत्रुद की तरफ किया, जहां माजे और दौाबे के सिंगों को नवाब मलेर कोटा ने रोका हुआ था, बंदा सिंग का विजीरत सत्रुद तक थमा नहीं, उसने गुरम, केसर, शहबाद और मुस्तवाबाद पर भी जबरदस्ट जीत हासिल पिर कपूरी की इंच इंच बजा दी, उस्से में भरे लोग कपूरी के अयाश फौजदार कादर उल्दिन की लाश पर दूगते और पत्थर माते ही, बंदा सिंग ने फिर संडौरा पे चड़ाई की, संडौरा के फौजदार उस्मान खान ने पीर बुदू शा को सिर्फ इसलिए मार दिया था, क्योंकि उसने भंगानी के यु कबरों से निकाल उनका दाहस अंसकार कर दशमेश पिता का शुक्रिया अदा किया। नवाव को अच्छा सबक सिखाया। उन्होंने अपने पिता गुरुतेग बहादर के कातल औरंगजेब के बेटे बहादुर शाह का साथ दिया। और ना ही उनकी लड़ाई किसी धर्म के खिलाफ है। आप सब में भी हर मजहब के सिपाही है। उन्होंने मुझे पंजाब को मुगलो के अत्याचारों से मुक्त करके खुशाल पंजाब बनाने के लिए भेजा है। हमारे मकसद की रहा में हमें कोई भी इत्याचारी मिलेगा हम उसको सजा देंगे। चाहे वो वजीर खान हो या कोई और। मैं जानता हूँ वजीर खान इंसान नहीं दरिंदा है। इस दरिंदे के लिए हमारे पंजाब में कोई जगे नहीं। सजा उसको जरूर मिलेगी कैसे भूल जाओं उस ठंडे बुर्ज को बेगम यहां खड़े होकर उदर क्या देखती रहती हो फिकर ना करो जो सडोरा में हुआ मलेर कोटला के नवाब के साथ सतलुज पे हुआ उस तरह का कुछ भी सरहन में नहीं होगा जीत हमारी होगी मुगलों के सैकडो सालों के इतिहास में इतनी बड़ी जंग ना किसी मुगल ने हरी है और ना मैं हरूँगा और वो बंदा सिंग उसको तो मैं ऐसी मौत दूँगा जिसे देख मौत भी मुझसे खौफ खाईगी बुर्ज से आते सूने पन के ठंडे अंधेरे को क्यों नहीं समझते हैं गुरू सहाब का अशिरवाद ले हम नंदेर से एकतीस निकले थे उन्हीं की महर से आज किंती हजारों में है मौसम खुलते ही सरहन पर हमला करेंगे तब तक हम इने युद्ध कला के हरक शेत्र में माहिर कर देंगे माओने बेटे, बेहनों ने भाई और सुहागनों ने सुहाग हस हस कर युद्ध के लिए भेजे होंगे कलगियाँ वाले पादशा तेरे बंदे में इन बंदों के विश्वास को मैं कभी ठेस नहीं पहुँचने दूगा मैं तो मरकर भी इनकी कुर्बानी का मुल्य नहीं चुका सकता बंदे ने आम लोगों ने जोश भरकर बंदों की ऐसी वाला बनाई है कि आज उसके एक इशारे पर लोग जान निचावर करने के लिए तयार हो जाते हैं आपने बिल्कुल सही फरमाया बाबा बुलेशा जी जैसे आपकी कलम लोगों को पाखंडियों से तोड़ती है वैसे ही बंदा सिंग की सोच जालिमों के खिलाफ आम लोगों को एक दूसरे से जोड़ती है भूखे प्यासे गरीब लोगों की पीड़ा को तो एक नेक दिल इनसान ही अपने अंदर महसूस कर सकता है मैं तो कुछ कहते रुख के साई जी कहूंगा मुआई बात ना रहती है अब रब की रजा में ना रहने वाले जाल्मों का बुरा वक्त आ गया है मुआई बात ना रहन दिये मुआई बात ना रहन दिये चूठाखा ते कुछ बच दाए सच अखिया पामबड मच दाए जीदो हाँ गलातों जच दाए जच जच के जीवा कैं दिये मुआई बात डरें दिये तेरा भतिजा क्या खबर ले कराया है हरे केता मन्ल बता हो हुजूर मैं बंदा सिंग की फोज में गुल मिल गया हूँ बंदा सिंग जंग के लिए बहुत तैयारी कर रहा है हुजूर जितनी मर्जी तैयारी कर ले दिल्ली के तक्त पे बाच्छा बदलते हैं पर सरहन के तक्त पर वजीर खान था है और हमेशा रहेगा लोक सतावे खस्ब भड़या लुट खाणा खान साहिब आपने जंग जीतने के बाद बंदा सिंग की सजा के बारे में कुछ सोचा है मैं उसके 40 टुकडे करूंगा सर को सरहन के किले पर टांग कर लोगों के लिए नुमाईश लगवाऊंगा पर उस सर का खास क्या रखना हजूर ये अपने नौमे गुरू का चांदरी चौंक से सर उठा कर ले गेते ये सरहन है दिल्ली नहीं कित चुर बने कित खाजी हो कित मिम्बर ते बहभाजी हो कित ते बहादिर गाजी हो आप अपना कट की चड़ाईदा चेड़ाईदा कहो किस थी कहो किस थी कहो किस थी आप चुपाईदा कहो किस थी जन्मु का मैदान चपड़ चिड़ी है उस दिन बनूर, मनी माजरा और खैड के किलों से वजीर खान का कोई भी जरूरी सामान उस तक ना पहुँचे बंदा सिंग, तलवारे देख, तोपे देख, देख, मेरी फाज की तादाद देख सुभान अल्ला, सुभान अल्ला, मैं उन सिंगों की वाज के चितरे हवा में उर्ते देख रहा हूं दुश्मन के चक्के छुडाने के लिए ये तोपे ही काफी हैं, कुछ तो वहीं खत्म हो जाएंगे, बाकी डर के मारे मैदान छोड़कर भाग जाएंगे, खेल, खत्म 15,000 पैदल और 12,000 घुर्षवर जिपाही, दर्जनो हाथी, तीर अंदास, घुंखार 5,000 गाजी और बहुत सारी तोपें, खबर पक्की है हमारे स्वागत के लिए अच्छी तैयारी की है वजीर खान ने बंदा सिंग जी, हम तोपों का मुकाबला कैसे करेंगी? बस, तोपों की मार का पता चल जाए के कहां से कहां तक है बंदा सिंग जी, गाउं के जो नौजवान हमारी फौज में शामिल होने आ रहे थे वजीर खान ने उनको मरवा कर उनी के गाउं के चुराहों पर लटकवा दिया ताके और लोग हमारे साथ जुड़ने की हिम्मत न कर सके हम, तुझे ये खबर कहां से मिली है? मुझे ये खबर अपने साथ ने जुड़े सिपाहियों के खेमे से मिली है मुझे बता, वजीर खान की फैलाई इस दहशत के बारे में सुनकर तुझे कैसा लगा? जी, मेरा तो खून खौल रहा है पर सिंग जी, मैं अपने साथ जुड़े ने लोगों की बात कर रहा हूँ घबराऊ मत, वजीर खान की फैलाई ये दहशत हमारे सिंगों के खून को उबाला देगी बस, इस खून को थंडा मत होने देना जंग से ठीक पहले जालिमों ने ऐसी हरकत डर भेलाने के लिए की है गुरु साहिब, सरहान पर फतह हासिल करने के लिए क्या ये उचित समय है? खाल साजी, सोची सोचना हूँ वई, जे सोची लखवार आप तो गुरु पिता जी को अपना सैनापती मानते हो फिर भी सोच में पड़ गए खाल साजी, हमले का उचित सम्मा तब है जब आप तयार हो और जब आप तयार हो, हर सिंग तयार है कौर से सोचो खाल साजी, ये कायराना हरकत उसकी घबराहट है अंदर से वो आपसे डर गया है सिंग जी, आगे बढ़ो हाँ, हम आपके साथ है खाल साजी, सरहन से एक आदमी और एक अवरत आपको मिलने आ है वो पहले भी दो-तीन बार आ चुके है कहते हैं, जंग शुरू होने से पहले आपसे मिलना ज़रूरी है हाँ जी, बताओ जी, मैं नूरा हूँ गुरू साब जी के कहने पे मैं सरहन्द गया था हाँ, भाई देया सिंग ने तुम्हारे बारे में बताया था ये मेरी बहन रजिया, जिसने छोटे साहबजादों की दिवार में होती शहिदी अपनी आँखों से देखी है मैं आपके लिए कुछ लेकर आई हूँ ये है उस देवार की इंट पहत साल से मैंने अपने पास संभाल कर रखी थी ये आपके लिए है जंग में अपने साथ रखिएगा मेरा विश्वास है आप वजीर खान को वो सजा दे सकेंगे जिसका वो हगदार है हम आपके साथ है बस बेंजी रोना नहीं गुरु साहब का लाख लाख शुकर है उन्होंने आपको मेरे पास भेजा आज मैं आपके मुझे सुनना चाहता हूं कि उस दिन और उससे पहले सरहन में क्या क्या हुआ था हे सच्चे बादशा आपने तो मुझे पंजाब आजाद कराने भेजा है किसी से बदला लेने के लिए नहीं लेकिन जंग में जाने से पहले जो हैवानियत की आखों देखी कहानी इस बेहन से सुनी है उसको सुनकर बस मैं यही अर्ज करूंगा कि जिस वक्त वजीर खान मेरे सामने हो उस वक्ता पुझे माफ कर देना माफ कर देना बंदा सेंग यह कोई सडोरा या समाना नहीं यह सरहंद है सरहंद वजीर खान का सरहंद वजीर खान नाहीं मैं तेरा कोई फॉजदार हूं नाहीं कोई पहाडी राजा सिंग हूं सिंग गुरू का सिंग ओए सिंगा क्यूं मौत को दावत देता है अपने सिपाईयों के साथ आकर मेरे सामने हत्यार डाल दे उन दो मासूम बच्चों का सर नहीं जुका सका और तु गुरू के इन सिंगों को खुलाम बनाने के सब में देख रहा है ओए घुटने टेक दे, मैं तुम सब की जान बख्ष दूँगा तु घुटने टेकने के बारे में सोचना भी मत सालिम मैं तेरी जान नहीं बख्षूँगा तेरी ये मुठी बर फौज शाम तक मेरे कब्जे में होगी तु आगे तो बढ़, इधर मेरी तोपों को देख ओए इधर मेरे सिंगों को देख, एक एक आग का गोला है बंदा सिंग, आखरी मौका है तेरे पास वजीर खान, आखरी खाहिश है तो बता तो कल का उगता सूरज नहीं देखेगा सूरज तो आज तेरे मरने के बाद ही डूबेगा दुन्या की सबसे अवल कौम के सुर्माओं दुश्मन पे ऐसा हमला करो कि हमारे खौफ से इनकी आने वाली पुष्टे कोख में ही खत्म हो जाएं खाल साजी, काल बनकर तूट पड़ो इन दुश्मनों पर तुम फाज, अकाल की हो हम सिंग, गरज, कर आज सरहंद में हुए पापों का इंसाफ करेंगे कर्व से भर उठेगा हमारी आने वाली पीड़ी का सीना जब वो आज का इतिहास पढ़ेंगे आज की चन्द का सेना बदी कौन तेह शिवा शुब कर्मन ते नडरू अरसो जब जाए दरू निश्चाय कर अपनी जी करू निश्चाय कर अपनी निश्चाय कर अपनी जी करू नौ सिखिये तूट पड़ा अप्टरार आगे बढ़ा रुक जाओ इसके आगे तोपो की मार है तेजी से आगे बढ़ाओ इससे पहले के दूसरी तोपो का हमला हो जाए कर अपो का हाए इसके लाओ वर्पो कर अपचो करूपे बढ़ाव कि विरמה कि भी जब जनी जनान सलेघlage है. कि वो जो जडते बंटे वेता. कि वो जनानी जनानती. कि वो जनानारी. कि वो जएमानी जनाना थे जएमें जनावा remember है Cake wirklich! कि वो ओले है जनाती. चनाब भुरी खबर है, जब पर चीड़ी आने वाले हमारे बनूर, खरण, मनी माधरिया के किलों के हार रास्ते पर सिख तिवार बनकर खड़े हैं, इसलिए कोई असला, कोई मदद हम तक नहीं पहुंच पाएगी मदद की जरूरत तो अब उस बंदे को पड़ेगी, उसकी फाउज में शामिल मेरे लोग, अब बाजी बलड देंगे, सुचानन्द उदर हावी हो गए है, सभी जान बचाकर भागो ये क्या कहने है? अब खेल खत्म बंदा सिंग जी, मुगलों की तोपे भारी पड़ रही है, हमारे नए जुड़े सिपाही मैदान छोड़ कर भाग रहे हैं सिंग जी, बाकी बची फौजों को कहो, घंडा खड़काने का वक्त आ गया है, चलो! जी, मुगलों के लिए ये सी, इसी तली पे सजाए है, हमारे है, हमारे माले को दूबे का सफाव अर्ला, जी, पसी, जी, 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 नगारा गड़के गाओ, बंदेरा, जी, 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 यह ले बहुत बड़ी अनतिकी है तुने निहत्ये को तलवार देकर मैं होता तो तुझे चीर के रख देता आ फिर निहत्ये पे करवार आ कर मंदे कमी नान का जद कद मंदा देखा मजलूम पर अत्याचार करने वाला हर कोई एक दिन ऐसे ही धूल चाट रहा होगा अब तो ये सोच रहा है ना कि मैंने तुझे चांद से क्यों नहीं मारा इधर देख ये उस दीवार की इंट है जिस दीवार में खड़े करके तुने मेरे गुरू के बच्चे शहीद किये थे ये इंट पांच साल पुरानी है बाबा फदे सिंग की उमर भी उस वक्त पांच साल की थी इस इच से मैं नौ जगह से तेरे शरीर को खोलूँगा क्योंकि बाबा सुरावर सिंग की उमर उस वक्त नौ साल की थी अपनी करनी का फ़ल वगतने के लिए तयार हो जा कादल आपांच से उमरे विए वरी कादल और वखंग वरी कार विए वरी क्त आप शी वर वाख्या वरादश्ग जैंड़ व्याराभ्वत विए वरादश्वता उनल एफ वर वलाज़ वादः वंबग वर तो विए वजीर खान इस फते सिंग से भी आज तू हारेगा मुलादा तक्ता परट गया मुलादा तक्ता परट गया अभी सालिम मरा है इसकी परचाई ये भी सिन्दा है सरहंद चलो काजी साहब काजी साहब काजी साहब कर दाजा खूजिये सुच्चानंद क्या ख़बर है हम लडाई हार के है वजीर खान भागा पाड बच्चों को लेके दिल्ली भागो ये तो सुच्चानंद है सुच्चानंद कहां भागेगा तु सुच्चानंद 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 वाहे गुर्ची सजा मंजूर है वर जूतना कभूल नहीं और ऐसे नीच काम, कमजोर की ताकत बनने वाला बंदा सिंग है बे खौफ जीते हैं, बे खौफ की मद्दे हैं इतना बड़ा खौफ और ऐसे नीच काम मुझे माफ कर दीजे, बंदा सिंग जी, मुझे से बहुत बड़ी भूल हो गई है याद कर, इसी जगे पर खड़े होकर तुने मेरे गुरू साहिब के बारे में क्या कहा था सुना आपने, सुना आपने, सांप के बच्चे सांप ही होते हैं ये लीजे, इसी जबान से कहा था ना, काट दीजिए इसे, मुझे मारिये मार और अब याद कर, तुझे बाबा जुरावर सिंग ने क्या जवाब दिया था सुच्चा नंद, जुबान को लगाम दे, मजलूमा देओ दोस्त ने, नेकी उनकी उनकी पहचान है सीज जुका कर आदर कर, गुरू गोबिन सिंग उनका नाम है लीजिए, मैंने अपना सीज जुका दिया, जुका दिया अपना सीज, गुरू साब को जुका दिया सर उपर कर, पाखंडी, अपनी सुबान से बोल कर बता, फिर बापा फटे सिंग ने तुझे क्या कहा था शुकर, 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 शुकर कर हम तुम्हारे कैदी है, नहीं तो कसम गुरू पिता की, अब तक तुम्हारा सर कंदों से गिर चुका होना था आप कर दीजिये मुझे, मुझे ठंडे बोर्ज में उम्र भर के लिए कायद कर दीजिये, बस मार ये मत तो शुक्रिया आदा कर बापा फटे सिंग का, जिन्होंने तेरी मौद का आसान सा फर्मान उसी दिन चारी कर दिया था उन मासूमों का कहा तो मुझे पूरा करना ही पड़ेगा माफी, माफी आदा सिंग जी, हमने वजीर खान की बैगम और बच्चों को अपनी हिरासत में ले लिये यह जहां जाना चाहते हैं इन्हें उसी जगे पर हिफाज़त और इज़त के साथ छोड़ करा हूँ गुरु साहब की मेहरे उस वजीर खान के बच्चों को रिहा कर दिया जिसने गुरु साहब के बच्चों को दिवार में चिनवाया था दादी एसा डेले क्यों होरे ने डाले तेरी सिखियाते उतरे तेरे लाले करके सिरादी पिटा रभी तेयान करिये दादी पिता दाना रोशन जहान करिये फिला आग आएदा दिये जुदाईदा असाज मुड के ओडा नहीं तेन्नु दसी एकी वेकी होडाए तेरी अक्खियानु असी रूलोडा नहीं तेरी सिखियाते उतरे तेरे लाले करके सिरादी पिटा रभी तेयान करिये दादी पिता दाना रोशन जहान करिये रोशन जहान करिये इसकता रहन कर दोदाए तेरी वेकीान कर दोदादी तेरी तेरी वेकी तेरी देए कर दो चाहती है झाल, झाल, झाल गुरु साहिब, मैं जानता हूँ, आज की इस जंग के सिनापती आप खुद थे, और ये जीत भी आपकी है बोले सोनिहाल, सावाजिया आदे बन्दा सिंग बहादुर ने ना केवल पहला खालसा राजसा पे तिया, बल्कि अपने गुरुों के नाम के सिक्के भी चला है जिन पे गुरुों को शदांजली अंकित थी, उन सिक्कों को नानक शाही, यानी गुरु नानक जी की मुझाए अंकित था, सबके दाता सत्गुरु नानक जी की असीम कृपा से और शेहन्शाओं के शेहन्शा, सच्चे पात्षा, गुरु गुबिन सिंग जी की तेग की फते से ये सिक्के आध्यात्मिक और संसारिक दोनों जगत के लिए जारी हुए हैं। बंदा ने लोगड किले को अपनी सेन शक्ती का मुख्य केंदर बनाया और जिन पहाड़ी राजाओं ने गुरु साहब को अननदपुर के युद्ध में धोखा दिया था, उनके राज्यों पर कबजा कर लिया। बंदा का राज पंजाब में लहोर के बाहरी हिस्से से लेकर दिल्ली के करीब सौनी पर तक पहला हुआ था। भाई फते सिंग जिन्होंने वजीर खान का सरकलम किया, वो समाना पे हुए हमले से पहले अपना जथा ले बंदा सिंग से आमिले थे। वो जिस गाउं के रहने वाले थे, उसे आज गाउं चक फते सिंग वाला के नाम से जाना जाता है। उनके पूरवज सिखों के चोथे गुरुजी से खरीब से जुड़े हुए थे। फते सिंग की बार्मी पीड़ी आज भी उसी गाउं में रहती है। बंदा सिंग का विवाह चंबा के राजा उदे सिंग की पुत्री सुशील कौर से हुआ था, जिन्होंने पुत्र अजे को जन्म दिया। दूसरा विवाह साहिब कौर्जी से हुआ, जो गुर्दास नंगल से बंदा सिंग की गिरफतारी के वक्त उनके साथ नहीं जा सकी। क्योंकि वो उस वक्त गरववती थी। बाद में उन्होंने पुत्र को जन्म दिया, जिनकी नौवी पीडी आज कट्रा से अठारा किलोमेटर दूर रियासी गाओं में और रोतक में रहती है। मुगल लोग और किला जीतने के बाद भूखे बेडियों की तरह बंदा सिंग को खोज रहे थे। तब उसने रोपर जलंदर राजमार्क पर रायल माजरा गाओं की गुफाओं में शरण ली थी। पूल भुलेया जैसी ये एतिहासी गुफाएं पहाड के एक सिरे से दूसरे सिरे तक पहली थी। इनकी उचाई सिर्फ एक गोड़े के गुजरने लायक थी। इसलिए छिपने का उत्तम स्थान थी। ये गुफाएं आज भी मौजूद हैं। संख्या पहले से कम है। बादशाः फारुक शियार के हुक्म पर मुगलों ने बंदा सिंग को गिरफतार करने के लिए गुरदास नंगल को आठ महीने तक घरे रखा। बंदा सिंग ने फिर पतनी सुशील को बेटे अजे और दोसों से भी ज़्यादा सिखों के साथ आत्म समर्पन कर दिया। परिवार के साथ बच निकलने का मौका होने के बावजूद उसने अपने गुरू की इस सीख पर डटे रहना चुना कि मरना उसका ही सफल माना जाता है जो दूसरों को हिम्मत से मरने का हुनर सिखा दे। खौफ फैलाने के लिए बंदा सिंग के शरीप उनकी पत्नी सुशील कौर के भाई ने कुछ टुकड़ों को इकठा कर उनका दाहसंसकार जम्मू में किया। बंदा सिंग की अस्थियां आज भी रियासी में डेरा बाबा बंदा सिंग बहादूर के मठ में सुरक्षित हैं। बंदा की उपलब्धियों ने सिखों की नई पीडी को आने वाले संगर्शों के लिए तैयार किया जिससे वो एहमद शाअबदाली जैसे हमलावरों को मूँ तोड़ जवाब दे पाए। और महराजा रंजी सिंग भी विशाल सिख सामराज्य खड़ा करने में काम्याब हुए। बंदा की वीरगा था आज भी लोगों को नया इतिहास रचने को प्रेरित करती है। जिस जगे पर बंदा सिंग बहादुर और उसके तीन साल के बेटे अजे को मुगलों ने शहीद किया। उसे आज गुर्दवारा शहीदी अस्थान बाबा बंदा सिंग बहादुर के नाम से जाना जाता है। ये स्थान कुतु मिनार से डेड़ किलोमीटर दूर महरोली नई दिली में स्थित है। महराज़ के नांदेर में जिस जगे गुरु गोबिन सिंग जी का डेरा था। उसे आज तख्त सचकन श्री हुजूर अबचल नगर साहब के नाम से जाना जाता है। ये स्थान सिखों के पाँच तक्तों में से एक है। यहां महराजा रंजी सिंग के आदेश पर सन 1832 और 1837 के बीच एक गुर्दवारा बनाया गया। गुरू गोबिन सिंग्जी के वक्त प्रचलित प्राचीन प्रथा और रिवाज यहां आज भी बनस्दूर जारी है। चमकार की लड़ाई के बाद गुरू गोबिन सिंग्जी ने मुगल बादशा औरंगजेब को एहमद नगर एक पत्र जफर नामा बेजा। जिसमें उन्होंने बतौर इनसान उसकी कम्यों बतौर शासक उसकी जियात्तियों और गुरू जी से उसकी उसकी लोगों की वादा खिलाफी पर दिखका रहा था। और चितावनी देते हुए वो खालसा संकल्प याद दिलाया कि जब तक तुम्हारा शैतान राज खतम नहीं हो जाता हम चैन्च से नहीं बैठेंगे। उनका जफर नमा पढ़ और अंगजेब विचलित हो गया। वो गुरू साहब से मिलना चाहता था। पर उससे पहले ही वो चल बसा। चपड़ छडी के महा युद्ध में बाबा बंदा सिंग बहादुर की वजीर खान पर हुई विजे की याद में उस जगे पर एक भव्य समारक बना गया है। ये स्थान चंदीगर से कुछ मिल दूर है।